गुड इवनिंग डियर स्टूडेंट्स आज एपीकल्चर की लेक्चर सीरीज में लास्ट लेक्चर है uh, पांचवा lecture honey bee predator and disease. So start करते हैं। uh, इसमें uh, पहले पोर्शन पर डिजीज है और दूसरे पोर्शन पर predator है या इंसेक्ट है। जिसमें से डिजीज है डिजीज है अकेराइन डिजीज। अकेराइन डिजीज इसमें से इसका मतलब है अकेराइन का मतलब है अकेरिया आर्डर से लिया गया, अकेरिया, और अकेरिया आर्डर से बिलोंग करता है कौन? माइट। तो ये ये जो डिजीज है अकेराइन डिजीज वो ड्यू टू माइट की वजह से लगता है। ये सबसे पहली बार आइजिल ऑफ वाइट 1904 में पहली बार वहाँ पर ऑब्जर्व किया गया था, इसीलिए इसको आइजिल ऑफ वाइट के नाम से भी जाना जाता है। ये इसका साइंटिफिक नेम है अकेरेसिस अकेरेप्सिस बूडी, अकेरेप्सिस बूडी, जो स्मॉल पैरासाइटिक Mites होते हैं। Mites तो बिल्कुल बिल्कुल छोटी छोटी होती है और उसी की ये Mites ही है जो पैरासाइट के रूप रूप में honey bee में आकर के अटैक करती है और पैरासाइट के रूप में उसको वीक कर देती है और वही वीकनेस ही उसको डिजीज युक्त बना देता है। प्लेस ऑफ इन्फेक्शन जो ट्रेचिया एंड बॉडी जो फ्लड्स होते हैं, बॉडी फ्लड्स होते हैं, बॉडी फ्लड्स में इन्फेक्शन करता है। और नेचर ऑफ डैमेज जो mite live and reproduce in the trachea. पहली तो कि जो माइट है वो ट्रेचिया के अंदर ही ये ये स्पायर ये स्पाइरकल्स होता है, जो आउटर पोर होता है रेस्पिरेशन का, ये स्पाइरकल हो गया। इसके बाद ये ट्रेचिया लगे होते हैं, इसके बाद ये ये छोटे छोटे ट्रेचियोल्स बटे होते हैं। तो इन इन ट्रेचिया में ही ये Mites अंदर रहता है और यहीं ही अपना मल्टीप्लिकेशन करता है, इस ट्रेचिया के अंदर ही मल्टीप्लिकेशन करता है। और जो ट्रेचियल जो ट्रेचियल ट्यूब्स होती हैं, ये जो ट्रेचियल ट्यूब्स होती हैं, इन ट्रेचियल ट्यूब्स को पियर्स करता है, उन्हीं को सक करता है। और जो इनमें जो चूँकि जो इसके अंदर ट्रेचिया के अंदर काफ़ी सारा ब्लड भरा होता है, जिसको इस इंसेक्ट के ब्लड को हीमोलिम्फ बोलते हैं। तो ये जो हीमोलिम्फ भरा होता है, इसी हीमोलिम्फ को ये फीड करता है, चूँकि वो predator के रूप में रहता है। तो ये जो हीमोलिम्फ होता है, इसी हीमोलिम्फ को ये इंसेक्ट, ये Mites इसको फीड करता है। इसको मैनेजमेंट कैसे करें? इसको मैनेजमेंट जिस समय सबसे ज़्यादा इन्फेक्शन होता है उस समय इन्फेक्शन के टाइम पर मिथाइल सैलिसिलेट मिथाइल सैलिसिलेट को कॉलोनी में जो भी कॉलोनी होती है उस कॉलोनी में एक कॉटन का कपड़ा लेते हैं, कॉटन शेप में यानी रुई लेते हैं, इसको आता है जो कॉटन का सफ़ेद कलर का और कॉटन लेते हैं, उसमें मेथाइल सैलिसिलेट में उसको बोर देते हैं और बोरने के बाद उसको उसके चारों तरफ जो भी कॉलोनी होती है उस कॉलोनी के चारों तरफ में उसमें फ्रेम में और कॉलोनी में उसको रुई से मारते रहते हैं। ये ये है ट्रेचिया। ये ट्रेचिया होता है जो आउटर पोर होता है, जो इसको स्पाइरकल्स बोलते हैं, ये ट्रेचिया होता है। यहाँ पर अंदर ही, इसके अंदर ही ये माइट इन्फेक्शन करता है और इसी के अंदर ही जो काफ़ी सारा ब्लड होता है, हीमोसील्स होता है, उस हीमोसील को ये नुकसान पहुंचाता है। दूसरा डिजीज है एमोइबिक डिजीज। एमोइबिक डिजीज ये है, इसका साइंटिफिक नेम है Malpighia amoeba mellifera. Place of infection, ये मेल्पिजियन ट्यूबल्स होती हैं, मेल्पिजियन ट्यूबल्स में ये अटैक करता है। इसके नेचर ऑफ डैमेज और सिम्टम्स क्या हैं। नेचर ऑफ डैमेज है जिसमें ये सबसे पहली बात तो डाइसेंट्री करता है, क्योंकि मेल्पिजियन ट्यूबल्स का काम क्या होता है, एक्सक्रेटरी ऑर्गन है, एक्सक्रेटरी ऑर्गन है तो एक्सक्रेटरी ऑर्गन है तो इसमें क्या है ना कि जो भी एक्सक्रेटा होता है, एक्सक्रेटा ही एक्सक्रेट करता है। तो ये, ये जब भी अटैक होता है इस डिजीज़ का तो honey bee में क्या होता है, डाइसेंट्री लाता है, मतलब पेचिस टाइप का वाइट कलर का इसके, आ, आ, इसके डाइजेस्टिव सिस्टम्स में ये निकलने लगता है। आ, और इसके बाद इसमें ही, इसके अंदर ही जो इंटेस्टिना होती है, इंटेस्टाइन होती है, आ, ये इंटेस्टाइन होती है, इंटेस्टाइन के अंदर ये इंटर कर जाता है और जब इंटेस्टाइन के अंदर ये इंटर कर जाता है तो इसके बाद ही इसमें ये मल के साथ निकलता है, ये मल के साथ ही निकलता है और जा कर के जो भी जो हेल्दी भी होती हैं उनको इन्फेक्शन करता है। और जब ये मल के साथ ही ये जो इंटेस्टाइन है, चूँकि डाइजेशन होता है, डाइजेशन के टाइम पर एक्सक्रेटा निकलता है और वही एक्सक्रेटा कहाँ जाता है, हनी कॉम में जाता है, honey कॉम में जाता है तो क्या करेगा, कंटामिनेट करेगा। जो पहले से वहाँ पर honey प्रेजेंट होता है, वैक्स प्रेजेंट होता है, जो पहले से honey bee present, healthy honey bee present होती हैं, उन सभी को कंटामिनेट करता है। तो इस तरीके से ये इन्फेक्शन करता है। जिस जगह पर अगर इसको मैनेजमेंट करना है, जिस जगह पर इसका इन्फेक्शन हुआ है उस इन्फेक्शन की जगह पर ही ग्लेशियल एसिटिक एसिड या 40 percent formalin, glacial acetic acid या 40 परसेंट फॉर्मेलिन, जो इसका ब्रूड बॉक्स होता है, जहाँ ब्रूड बॉक्स होता है, ब्रूड चैम्बर होता है, ब्रूड चैम्बर के सराउंडिंग इसको इसमें स्प्रे कर देते हैं, जिसको स्टरलाइजेशन बोलते हैं। फिर है Nosema disease. Nosema disease most of important disease, बहुत ही ज़्यादा अटैक करता है और काफ़ी सारा डैमेज इसकी वजह से होता है। तो नोसेमा डिजीज़ है, नोसेमा डिजीज ये माइक्रोस्पोरियन स्पोरिडियन है।
प्लेस ऑफ इन्फेक्शन इसका स्टमक है, नेचर ऑफ डैमेज। ये जो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट्स होती हैं, जो इंटेस्टाइन होती है, इंटेस्टिनल जो ट्रैक्ट्स होती हैं एडल्ट बी की, वहाँ पर ये जाकर के अटैक करता है। अब वहाँ पर जाता है, जैसे ही वहाँ पे अटैक करता है तो इसमें फिर डाइसेंट्री ला देता है, डाइसेंट्री ला देता है। और जब डाइसेंट्री ला जाता है तो इसी को ही नोसेमिक डाइसेंट्री बोलते हैं। आ, जो आ, ये इसकी डिजीज़ की वजह से जब इस चूँकि ये ट्रैक्ट होते हैं, इंटेस्टिनल ट्रैक्ट होती है, और जब यहाँ पर अटैक करता है तो इसमें जब आ, जब डाइजेशन होना होता है तो डाइजेशन क्या होता है, डाइजेशन के टाइम ये प्री डाइजेशन यानी बहुत ही जल्द भोजन आएगा और फीड करेगा, फीड करने के बाद तुरंत ही आउटर हो जाता है, तुरंत ही एनस के जरिए बाहर निकल जाता है। तो इस तरीके से ये अटैक करता है। ये ये देखिए, ये इसका अटैकिंग साइट है जो इसके honey कॉम्ब होते हैं, और ये ये इस टाइप्स में आ, इसकी डाइसेंट्री होती है जो इसके honey के कॉलोनी में आपको चारों तरफ से बॉक्स में, फ्रेम में इस तरीके से आपको मिलेगा। और ये ये इस तरीके से ये झुंड बना लेता है। जो स्टेज इन्फेक्शन की स्टेज होती है वो एडल्ट स्टेज होती है। तो जब एडल्ट स्टेज होती है तो उसके मैनेजमेंट के लिए क्या करना चाहिए, हमें जो प्रॉपर वेंटिलेशन है, वेंटिलेशन हमें कॉलोनी में मैनेजमेंट करना चाहिए, उसके प्रॉपर वेंटिलेशन की व्यवस्था करनी चाहिए। और जो honey honey bee hive bee hive में प्रेजेंट होती हैं, जो इन्फेक्शन कर देती हैं, आ, उनको आ, वहाँ से कोशिश करनी चाहिए कि वहाँ से रिमूव कर दें। और जो ब्रूड बॉक्स होते हैं, ब्रूड बॉक्स को स्टरलाइज करते हैं और इसमें ग्लेशियल एसिटिक एसिड 40% या सॉरी 40% फॉर्मेलिन या ग्लेशियल एसिटिक एसिड को उसके फ्रॉम फ्रेम में या तो जो उसका ब्रूड बॉक्स होता है ब्रूड चैम्बर में उसके सराउंडिंग उसको उसमें स्प्रे कर देते हैं। फिर है अगली disease American foul brood. American foul brood disease है जिसका काजल ऑर्गेनिज्म है पेनिबैसिलस स्पीसीज है, जो लार्वी पर अटैक करता है। लार्वी के टाइम पर जब लार्वल स्टेज होता है honey bee का, उस समय अटैच कर अटैक करता है। जो प्लेस ऑफ इन्फेक्शन है गट में अटैक करता है। नेचर ऑफ डैमेज, जैसे जो लार्वी जितने में भी ये अटैक करता है उन वो लार्वी तो जिन मतलब जिनमें इन्फेक्शन हो गया है उनको तो डेथ होना ही होना है, वो जल्दी जल्दी से जल्दी वो मर जाते हैं। और क्या करते हैं, वो सेल्स होती है, जो सेल्स कॉम्ब की सेल्स होती है, कॉम्ब की सेल्स को आ, सील कर देता है, पैक कर देता है और पैक करने के बाद वो ब्राउन कलर का बदल जाता है। और उसी में ही, उसी honey में ही जो honey कॉम्ब होता है उसी में से ही आ, कुछ स्टिकी मॉसेस टाइप का आ, रिलीज करता है। स्टिकी मतलब चिपचिपा टाइप का कुछ गम टाइप का प्रोड्यूस करता है जो फॉल स्मेल देता है, फॉल स्मेल देता है। इसीलिए इस इंसेक्ट का जो नाम है, उस डिजीज़ का जो नाम है वो अमेरिकन फाउल ब्रूड डिजीज़ है। फाउल का मतलब है जैसे ही इसमें ब्राउन कलर में बदल जाता है और ब्राउन कलर में बदलने के बाद इसमें स्टिकी सबस्टेंस प्रोड्यूस करता है, जिसके जिस जो फॉल स्मेल करता है, फॉल स्मेल करता है, उसी की बदौलत ही इसका फॉल ब्रूड नाम दिया गया है। ये इस मोस्टली जो लार्वल स्टेज होती है, लार्वल स्टेज में ही अटैक करता है। ये है इसके जो देखने के सिम्टम्स हैं, जिसमें जो ये कैप लार्वी है, ये कैप जो सेल्स हैं जो कैप की गई हैं, ये इसी की बदौलत है जो लार्वल में इन्फेक्शन हुआ है। और ये इसका लार्वल है जो लार्वल में इन्फेक्शन करता है और इसके बाद ये ब्लैक कलर में बदल जाता है। तो ये एक इसका प्राइमरी इन्फेक्शन है। फिर इसके मैनेजमेंट के लिए, मैनेजमेंट के लिए इसके जो ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन है, हाइड्रोक्लोराइड्स है, टेरामाइसिन है और टाइलोसिन टाइट्रेट है, इनका हम डस्टिंग करते हैं, कॉम्ब में ही उनका डस्टिंग करते हैं, या तीन परसेंट सोडियम हाइपोक्लोराइड्स का सोलूशन बना करके उसमें हम स्प्रे करते हैं उसके सराउंडिंग, जो कॉम्ब होता है कॉम्ब के सराउंडिंग। वरैया Mites है, वरैया Mites है जो जिसका साइंटिफिक नेम है वरैया डिस्ट्रक्टर। ये एक ऐसा माइट है जो अकेले रिस्पॉन्सिबल करता है जो आधुनिक बी कीपर हैं, बी कीपर्स को बी कीपिंग को छोड़ना मतलब है जो आजकल जो कम से कम बी कीपिंग का क्रेज अगर कोई छोड़ रहा है, बी कीपिंग करना छोड़ रहा है, तो इस Mites का बहुत सारा प्रकोप होता है इस कारण से, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा डैमेज करती है ये Mites. जो आ, जो स्मॉल छोटे साइज की होती है, ये इस छोटे साइज की होती है, स्मॉल साइज की होती है और ये मोस्टली हम नॉर्मली आँखों से ये विजिबल होती है, नॉर्मली आँखों से इसको हम देख सकते हैं, जो रेडिश कलर की, ब्राउन कलर की होती है। मोस्टली 85% जो Mites होती है वो क्या करती है, जो ब्रूड्स होते हैं, जो ब्रूड सेल्स होती है, ये, ये सेल्स होती हैं कॉम्ब की, इन ब्रूड्स सेल्स को वो कैप कर देता है और जब कैप कर देता है तो ये दिखाई नहीं देती है। और इसके बाद जो जब भी इसमें इन्फेक्शन इंस्पेक्शन होता है, उसके जो हाइव में इंस्पेक्शन होता है तो उस समय ये इसका इन्फेक्शन देखने को मिलता है। जब भी हम हाइव में जाते हैं, बार-बार हाइव को देखते हैं और हम हाइव को देखते हैं तो उनकी कैपिंग वगैरह निकालते हैं, तब हम देखते हैं तो इनके कैपी कैपिंग को निकालते हैं तो उस समय इन हम ये ऑब्जर्व करते हैं कि इस Mites को उसी के लार्वल लार्वल के स्टेज में ही ये काफ़ी देखने को मिल जाती है और उसी हाइव में ही ये अपनी ये आ, मतलब लार्वल स्टेज भी बिलोंग करती है। इस टाइप से है जो नॉर्मली ये एडल्ट की स्टेज में और लार्वल स्टेज में दोनों में अटैक करती है। आ, जो एडल्ट है, एडल्ट में ये देखिए रेड कलर की माइट प्रेजेंट होती है। जो लार्वल होती है, लार्वल स्टेज में भी ये इस टाइप्स की ये माइट दिखाई देती है। जो प्यूपा को जो प्यूपा, ये प्यूपा होते हैं, ये प्यूपा होते हैं, इनके प्यूपा को कैप कर देती है। इसके ट्रीटमेंट के लिए आ, सबसे जो अच्छा है वो है एपिवर है। एपिवर को स्प्रे करते हैं, यह है हॉपगॉर्ड है। हॉपगॉर्ड को आ, भी हम स्प्रे कर सकते हैं, या आपका फॉर्मिक जेल है, फॉर्मिक जेल का भी स्प्रे करके इसको मैनेजमेंट कर सकते हैं। फिर है wax moth, Galleria mellonella, Galleria mellonella है। ये वैक्स माथ लार्वल की स्टेज पर और एडल्ट की स्टेज पर, दोनों स्टेज पर ही ये अटैक कर सकता है। ये हाइव की कंडीशन पर डिपेंड करता है। ये हाइव है जो हाइव की कंडीशन पर डिपेंड करता है और जो उसके एक कॉम्ब है, कॉम्ब जो स्टोर किए गए हैं उस स्टोर के कंडीशन पर भी डिपेंड करता है और वो हाइव है, हाइव की वीकनेस पर भी डिपेंड करता है और हाइव की जो स्ट्रांगनेस है, स्ट्रांगनेस पर भी डिपेंड करता है। ये एक सीरियस प्रॉब्लम है, बहुत ही सीरियस प्रॉब्लम है जो वार्म वेदर और डार्क कंडीशन में सबसे ज़्यादा अटैक करता है। जब ज़्यादा से ज़्यादा गर्म मौसम होता है और डार्क कंडीशन होती है उस समय ये ज़्यादा अटैक करता है। और ये कम से कम टाइम पर, ये कम से कम टाइम पर ज़्यादा से ज़्यादा इसका अटैक देखने को मिलता है। इसका जो लार्वा होता है, लार्वा, इसका लार्वा जो कॉम्ब होता है, honey कॉम्ब में एक टनल टाइप का बनाता है, honey कॉम्ब में एक टनल टाइप का बनाता है और वहीं पर ही उसी टनल टनल जब बना लेता है तो यही आ, उसके जो प्यूपल होते हैं, प्यूपल के प्यूपल को ये फीड करता है, कोकून को डिस्ट्रॉय करता है, बैग्स को डिस्ट्रॉय करता है और पूरी तरीके से उसमें वेब टाइप का बना देता है। और इसका जो इसमें जो एक्सक्रेटा होता है उसी एक्सक्रेटा को ही एक्सक्रेटा को ही जो honey होता है, honey होता है, ब्रूड्स होता है, वहीं पर छोड़ता है। तो चूँकि जब ये एक्सक्रेटा को वहीं पर छोड़ता है तो काफ़ी सारा बदबू देता है। ये इस तरीके का honey है जो वीकनेस honey होता है, honey कॉम्ब है जो वीकनेस कॉम्ब होता है, वीकनेस कॉम्ब में भी अटैक करता है, स्ट्रांगेस्ट कॉम्ब में भी अटैक करता है।
ये वैक्स मॉथ है, वैक्स मॉथ का ये लार्वा है जो आपको नॉर्मली दिख जाएगा। जो इसके जो प्लास्टिक फाउंडेशन होते हैं डिफरेंट टाइप्स के, उनमें भी ये अटैक नॉर्मली करता है। फिर है small hive beetle, Aythya tumida. Aythya tumida ये जो स्मॉल हाइव बीटल है ये यूनाइटेड स्टेट में ज़्यादातर पाई जाती है, लेकिन आज इस समय ये पूरे वर्ल्ड वाइड, नेशनल वाइड भी बन गई है। काफ़ी सारे कंट्री में इसका अटैक देखने को आ, मिलता है। ये बी हाइव है जो क्लियरली विजिबल होती है और ये डार्क और ब्राउन कलर की होती है जो जल्द से जल्द अटैक करती है। मतलब ये जैसे बहुत ही जल्दी इसका अटैक होता है और वो जैसे ही सनलाइट बढ़ता जाता है, जब जैसे ज़्यादा से ज़्यादा सनलाइट बढ़ता जाता है उसी समय इसका जो रैपिडली ग्रोथ होता है वो बहुत ही बढ़ता जाता है, उसी समय ये ज़्यादा अटैक करता है। और ये जो हाइव है ये प्रिंसिपल डैमेज करता है और इसके जो एक्सक्रेटा होते हैं, एक्सक्रेटा इसके कॉम्ब में ही छोड़ता है, कॉम्ब में छोड़ता है और जब कॉम्ब में छोड़ता है तो honey में मिलता है, honey में मिलता है तो फिर ये कंटामिनेशन करता है, कंटामिनेशन करेगा, मिलेगा, honey से मिल जाता है, उसके ब्रूट्स होते हैं, ब्रूट्स से मिल जाता है, तो ये कंटामिनेशन करता है और जैसे ही कंटामिनेशन करता है तो फिर इसमें फर्मेंटेशन होता है। तो चूँकि जब honey है, honey के साथ ये इसका जो मल होता है, फेशियल फेकल्स होता है, इसमें जब ये मिक्स होता है तो फिर फर्मेंटेशन करता है। जब फर्मेंटेशन करेगा तो उस उसका जो honey है, honey का क्वालिटी रफ हो जाएगा और वो मार्केट के लायक नहीं होगा। तो इस तरीके से ये अटैक करता है। ये है स्मॉल हाई बीटल्स, ये है जो ब्लैक कलर का होता है और ये इस तरीके से ये ब्रूड्स के उसमें जो ब्रूड्स होते हैं, ब्रूड्स में इस तरीके से अंदर ब्रूड्स के सेल में इंटर कर जाता है। और ये जो honey होता है, honey में भी देखिए इस तरीके से ये जहाँ पर honey भरा होता है उस honey के पोर्शन पर भी ऐसे जाता है। और इस टाइप्स में ये जो इसका एक्सक्रेटा है, एक्सक्रेटा इस तरीके से ये छोड़ता है। ये honey में भी इस तरीके से एक्सक्रेटा छोड़ता जाता है जो honey में मिक्स हो जाता है और उसको कंटामिनेट कर देता है। Thank you, thank you for watching lecture series of apiculture. Thank you.